अल्लिम्टेट गुर्ट व्याज़पर बनने वाले प्रस्ट को लेकर आज के इस वीडियो में हम चरजा करने वाले हैं चक्विदीर व्याजपर बनने वाले प्रस्ट को लेकर कि चक्विदीर व्याजपर किस तरहें के प्रस्ट बनते हैं तो यहां पर देखें एक प्रस्ट में 6,750 उर्पया हो जाता है तो वह धन ग्यात कीजिए तो इस प्रकार का प्रस्म जो है कि आपकी एक्जाम में बनता है तो इसको साल्व करने के लिए आप कैसे इसको बनाएंगे एक्जाम हाल में आसाल में इसको देखेंगे तो पहले हम इसका करने हैं किया सब्समाइंटल समझ लिते हैं कि कैसे है हो गया है तो आये देखते हैं इसका फंडामेंटल पहले समझ ते हैं कि इसको बनाएंगे हम वा हाई पास धन्यक्स है धनrån है अगले टी वर्स में वह जड्ड़ बन जान है जाता है कितना बन जाता है जिट आप यहां पर विशेशतोर से ध्यान देंगे कि यहां पर टाइम दोनों के बीच से महना चाहिए अगर सेम रहेगा तो यह रूर फालो हो पाएगा यहां पर तो देखिए हमने आपको बताया कि यह धन है हमारे पास वह टाइम टी वर्स में वाई हो जाता है और अगले टी वर्स बाद वह कितना हो जाता है वही धन जेड बन जाता है तो यहां से हम एक फर्मुला लगा सकते हैं ट्रिक जिसको हम कहेंगे ट्रिक हमारा बन जाएगा वाई इसक्वाइल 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 टू जेड इंडू का यह हमारे पा पांच वर्ष में 4500 हो जाता है कोई धन पांच वर्ष में 4500 उर्पया हो जाता है तो यहां पर देखिए धन हमने कहा था कि यक्स आपको मानना है लेकिन यहां आप देखिए कैसे जिसको साल करेंगे धन यक्स है धन कितना है यक्स है पांच वर्ष में अधम कितना हो जाता है 2500 उपया हो जाता है तता दस वर्ष में यहीं धन अब दस वर्ष में तो आप इसके और इसकी बीच का ग्रेंट देखिए यहां से यहां तक तक टाइम कितना लगा होगा उसको पाइप वर्स ही लगा होगा अधात यहां पर इसका समय बराबर हो जायेगा तो हमने का था कि यहां पर कर सकते हैं जब करेंगे यह यहीं बन गया भारा इसको इसको करेंगे तब यहां पर यहां पर बन जाएगा 4500 इसकार तो दो बार लिखेंगे तू टाइम हो जाएगा आपान का 6, 7, 5, 0 1, 0 यह देखिए 0 से कंसील हो जाएगा आगे इसको सामख करेंगे तो यहाँ 2, 0, 1, 0 इसका कितने 0 हो जाएगे? 3, 0 और यहाँ 45 बचेगा यहाँ भी 45 बचेगा तो 45 का इसकार आप जानते हैं कि यह आपका बन जाएगा 20 और 25 बोल अपान का 6, 7, 5 6, 7, 5 इसको आप पैंसील करेंगे तो यह तीम बार में पैंसील हो जाएगा आपके पास उनसर आजाएगा 3,000 रुपे तो वह धन कितना था आपके पास 3,000 रुपे था क्लियर है एक बार मैं फिर से इसको रुपीट कर रहा हूँ कि कोई धन यक्स आप मान किसे लिए वह धन यक्स है टी वर्स में वाई हो जाता है और अगले टी वर्स में वह जड़ बन जाता है अगर यहाँ पर टाइम दिए यट सेम दिख रहा है आपको तो यहाँ पर ट्रिक के मादन इसको कर सकते हैं यस पार इकोल टू जड़ यक्स तो वह धन आपको आसानी से ग्यात हो जाएगा जैसे यहाँ पर सवाल लिया गया था तो यहाँ पर देखिए हमने धन को यक्स माली आ था यक्स और पांच वर्स में वह चार जार पांच सो होगा उसके बाद अगले दस वर्स में वही धन अगले दस वर्स में यहाँ से कांट करेंगे टाइम बीरेट को दस वर्स में शाजागा सोपचान हाता है तो इसके इसके बीच लगा समय कितने वर्स होगा फाइब वर्स ही होगा देखिए कर सकते हैं इसको करेंगे तो इसका एंसर आने वाला है 3000 रुपी क्लियर है यहां पर नेक्स्ट प्राव्लम आपके सामने कि कोई धन 10 वर्ष में 6600 रुपया था पीस वर्ष में इंडियान 2450 रुपया है तो वह धन आपको ग्यार करना है सवाल से महें दम आप यहां पर देखिए 10 वर्ष है इनके इनके 20 का अंतर निकालेंगे तो 10 वर्ष आएगा तो टाइम पिरिएट से इन दिख रहा है आप इसको इस तरह भी सबसकते हैं कि माल लीजिए कि हमारे पास धन यक्स है वह 10 वर्ष में आपका बन जाता है 6600 तीन सो रुपे और वही दर आपका बन जाता है अगले 20 वर्ष में कि 20 वर्ष में 99450 रुपे तो यहां पर इनके 20 का टाइम पिरिएट अगर आप निकालें तो बीस में से 10 वर्ष घटा देंगे तो आपको 10 वर्ष यहां भी बन जाएगा 10 वर्ष यहां भी बन जाएगा इसका मतलब है कि टाइम पिरिएट से दिख रहा है आपको 10 वर्ष 10 वर्ष तो हमारा फार्मुला यहां पर काम करेगा यहां पर यहां पर यहां पर बन जाएगा यक्सी रुपट हो जाएगा डवल जीरो अपान नाइन नाइन पोट फाइजीरो इन्टु यह स्पार रत इसको हम दो बार लिखेंगे कि इतना बन जाएगा इसको कैंसील आउट करके साब करेंगे तो आपका एंसर बन जाएगा 242 रुपए यह है यहां पर देखें थाड़ इजांपल है बहुत ही इंपॉर्टन इजांपल है यह अपर आप कैसे इसको बनाएंगे जाम हाल में 1984 में एक मशीन का मुले चार सुर्पे था 1984 इस भी में एक मशीन का मुले चार सुर्पे है और दराय के 1988 में मुख नव सुर्प्या हो जाता है तो 1986 में मशीन का मुल्ड क्या रहा होगा यह आपको फाइंड करना तो देखें इसको आप कैसे बनाएंगे तो यहां पर जितना यह दिया गया आप उसको लूट डाउन कर लिए यहां पर देखें 1984 से स्टाट है 1984 फिर 1986 है फिर आपका है 1988 अगर आप देखें तो इनके बीज का गयब दो और्ष आ रहा है इसका मतलब यह है कि यहांपर टाइम पिरियेड सेम है अगर सेम है तो हमारा त्रिक यूज होगा यहांपर कैसे जोगा वह देखिए 1984 में इसका मुली कितना था मसीन का 400 रुप्या था तो यहांपर आप चार सुरुप्या रख लिजिए और कराय की 1988 वह नव सुरुप्या हो गया यहां पर हो गया 900 रुप्या आपको कराय कि यहां पर इसकी वैलू क्या रही होगी वह आपको फाइंट करना है तो अब यक्स मानेंगे बीच वाला वाई मानेंग वाई हो जाता है अगले वर्ष में बन जाता है तो यहां पर अगर यहां पर इसको साफ करें अगर हम तो वाई युक्वाड लिख सकते हैं 900 पूरा पूरा इंडू 400 इसको साल्फ करेंगे तो नव चौका 36 जाएगा 36 का वर्लों निकालेंगे आप बन जाएगा 6 और यह डवल जीरो बन रहा है तो यह इंसर हो जाएगा होगा इपर टू 600 रुपे यह आपका 1986 में उस मसीन का मुल रहा होगा तो इस तरह का वीडियो पाने के लिए आप इस चैनल पर बने रहें और अपने वीडियो के साथ मिलते हैं धन्यवाद